Hello guys, welcome back to my channel. पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि सेमीफिनाले में कौन कौन विनर होंगे और कौन से दो कपल्स है जो splitsvilla से बाहर हो जाएंगे, और जो सेमीफिनाले के विनर्स मैंने बताए हैं वो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हैं। और ये बात मैं फिर से आपको दो Proof के साथ बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको अगले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो गाइस, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अनिका के बैक में पेन होगा, तो इस वजह से अनिका सेमीफिनाले वाला टास्क अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएगी और इसी वजह से सिवेत और अनिका ये सेमीफिनाले वाले टास्क में बाहर हो जाएंगे और ये फिनाले में नहीं पहुंचेंगे। सिवेत अनिका के अगेंस्ट जो परफॉर्म करने वाले हैं वो है दिग्विजय कशिश। दिग्विजय और कशिश ये सेमीफिनाले वाले टास्क के विनर होंगे, इसलिए ये फिनाले में पहुंच जाएंगे, ये आगे आपको देखने को मिलेगा। और इसी के साथ हर्ष रुशाली और नायरा अरबाज ये एक दूसरे के अगेंस्ट परफॉर्म करने वाले हैं, तो हर्ष और रुशाली ये सेमीफिनाले वाले टास्क के विनर होंगे और नायरा अरबाज ये splitsvilla से बाहर हो जाएंगे और ये बात भी हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है और इसका Proof मैंने पहले वाले वीडियो में आपको बता दिया है। और मैं आपको दूसरा Proof बताने जा रही हूँ। अगर आपने प्रोमो अच्छे से देखा होगा तो टास्क लोकेशन पर सेमीफिनाले वाला जो टास्क है वो कंप्लीट होने के बाद आकृति जशवंत के साथ दिग्विजय कशिश और हर्ष रुशाली ये साथ में खड़े हैं, ये देखने को मिल रहा है। तो इससे यही पता चल रहा है कि दिग्विजय कशिश और हर्ष रुशाली ये सेमीफिनाले टास्क के विनर होंगे, इसलिए वो आकृति जशवंत के साथ दिखाई दे रहे हैं। इसी के साथ और एक Proof मैं आपको बता देती हूँ। तो जब टास्क कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जब सब विला आएंगे तब सिवेत और दिग्विजय की फाइट्स देखने को मिल रही है, तो तब आकृति जशवंत या हर्ष रुशाली के साथ खड़े हैं, ये देखने को मिल रहा है और वहाँ कशिश भी खड़ी है। तो हो सकता है दिग्विजय कशिश, आकृति जशवंत और हर्ष रुशाली ये कुछ डिस्कस कर रहे हों, उसी वक्त सिवेत आकर कुछ बोल दे, तो इस वजह से सिवेत और दिग्विजय में फाइट्स हो रही है। तो वहाँ आकृति जशवंत या हर्ष रुशाली के साथ दिखाई दे रहे हैं, जो कि कभी splitsvilla में दिखाई नहीं दिया है। आकृति जशवंत और हर्ष रुशाली हमेशा एक दूसरे के साथ लड़ते हुए दिखाई दिए हैं। और अगले एपिसोड के प्रोमो में ये देखने को मिल रहा है कि आकृति जशवंत हर्ष रुशाली के साथ खड़े हैं और बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब यही है कि हर्ष रुशाली और दिग्विजय कशिश ये फिनाले में पहुंच गए हैं, इस वजह से ये सब साथ में दिखाई दे रहे हैं। तो गाइज, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।